वैसे तो I am sharing three crazy strategies in this video related to influencer marketing, जिन्हें यूज करके आप हर एक महीने पचास से अस्सी हजार रुपए महीना आराम से कमा सकते हैं एज your side hustle. पर अगर आप फर्दर इंफॉर्मेशन चाहते हैं या फिर कुछ एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन चाहते हैं जिसका एक्सक्लूसिव एक्सेस आपके पास में हो, तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल्सो अगर आप एक पर्सनल मेंटोरशिप चाहते हैं या फिर फ्रीलांसिंग में ऑनलाइन पैसा कैसे कमाना है, स्किल डेवलपमेंट कैसे करना है, कुछ भी सवाल हो, आप मेरे साथ में Video Call भी बुक कर सकते हैं। Telegram Channel का और कॉल बुक करने के दोनों ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के टॉप में मिल जाएंगे। जब हम influencer marketing की बात करते हैं तो यहां पे दो ऐसी चीजें हैं जो बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है। पहला है ब्रांड्स एंड दूसरा है इन्फ्लुएंसर्स, और दोनों की जरूरत एकदम बराबर होती है। पर अगर आपको पहले क्या करना है उस चीज के बारे में बात करनी है तो पर्सनली I feel आपके पास में इन्फ्लुएंसर की लिस्ट पहले रेडी होनी चाहिए even before you start finding clients. वो इसलिए क्योंकि अगर आपको मान लो कोई ब्रांड डील मिल जाती है तो आपको बाद में टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा इन्फ्लुएंसर्स ढूंढने के लिए, और उस टाइम वेस्ट के चक्कर में ऐसा ना हो कि वो ब्रांड डील ही चले जाए या फिर उनका जो मेन इंटेंशन है उसमें डिले हो जाए। अब अगर मैं एक बिगनर्स पर्सपेक्टिव से बात करूं तो आपके पास में influencer marketing को यूज करके पैसे कमाने के लिए तीन ऑप्शंस हो जाते हैं। एंड माइंड you, ये तीनों के तीनों ऑप्शंस इतने इजी नहीं है जितने ये साउंड करेंगे। इसमें ऑफकोर्स मेहनत लगेगी, डेडिकेशन लगेगा, कंसिस्टेंसी लगेगी, पर इतना जरूर गारंटीड है कि अगर आपने बहुत ही रेगुलरली इस चीज को किया, बहुत मन से किया, तो आप डेफिनेटली क्रैक कर सकते हैं and you can certainly start making fifty thousand से भी ज्यादा हर एक महीना as a side hustler. Number one, double effort strategy. अब जैसा आपको नाम से पता लग रहा है, आपको यहाँ पे दो तरीके के एफर्ट्स करने पड़ेंगे। पहला effort will be to find clients, brands, and दूसरा टू फाइंड इन्फ्लुएंसर। ब्रांड्स को ढूंढने के लिए you can always use the right way of networking. LinkedIn से आप स्टार्ट कर सकते हैं, you can connect with people, या फिर आप कोल्ड ईमेल की स्ट्रेटजी भी यूज कर सकते हैं to drop emails to not so big brands, ताकि आपके पास में एक आप क्विक चेक कर सकते हैं कि उनके लिए अगर कोई सोशल मीडिया कैंपेन आने वाला है जो आप हैंडल कर सकते हैं, that will be great. और जो दूसरा पार्ट है इन्फ्लुएंसर्स का, उसे ढूंढने के लिए of course you will have to make a list. एक नीश के हिसाब से आपको लिस्ट प्रिपेयर करनी पड़ेगी, कितने फॉलोअर्स हैं, क्या लिंक है, हर एक डिटेल जो इन्फ्लुएंसर की आपको मिल सकती है। ये जो लिस्ट है ये आपके पास में पहले से प्रिपेयर्ड होनी चाहिए, including their email ID and contact numbers. वो होने के बाद में जब भी आपके पास में कोई ब्रांड डील होती है, you can reach out to them on brands behalf and you can see अगर वो इंटरेस्टेड है उस कैंपेन में या नहीं है। आपके पास ये जो लिस्ट है ये थोड़ी लंबी होनी चाहिए ताकि अगर मान लो दस लोगों की जरूरत है, आपके पास में सौ लोगों की लिस्ट है, it becomes easy for you to get things converted. अब अगर यहाँ आपकी इनकम की बात करूं तो जो भी पैसा आपको ब्रांड से मिलता है माइनस जो पैसा आप इन्फ्लुएंसर्स को देते हैं, that is all yours. या फिर काफी सारे केसेस में लोग ब्रांड से कमीशन लेते हैं, इन्फ्लुएंसर से कमीशन लेते हैं, which is somewhere in between five to fifteen percent, और आपका जो मेन इनकम होती है वो होती है या कमीशन, ये परसेंटेज। बाकी जो अमाउंट होता है जो इन्फ्लुएंसर जिसमें अग्री करता है, ब्रांड जो देता है, that has to be same. यानी कि अगर इन्फ्लुएंसर ने पचास हजार मांगे हैं, ब्रांड को पचास हजार ही आपको आगे कन्वे करने हैं, you can not convey eighty thousand, जो आप पहले वाले केस में कर सकते हैं अगर आप चाहें इंक्रीज करके बताना। दोनों में से whatever suits best for you, you can choose that. दूसरी है ड्रॉप सर्विसिंग स्ट्रैटेजी। अब जैसा मैंने आपको पहले ड्रॉप सर्विसिंग के वीडियो में बताया था, उसका एक्चुअली में एक वीडियो पेंडिंग है जो मुझे करना है, which I will be doing as soon as possible. पर यहां पे क्या होता है, आपको टेक्निकली कुछ काम नहीं करना होता, you act as a mediator, यानी कि आपको एक जगह से काम लेना है, दूसरे से करवाना है, इन बिटवीन आपको पैसा कमाना। तो इस वाले केस में क्या करना होगा, आपको influencer marketing की जो एजेंसीज हैं, जो कंपनीज हैं, जो पीआर हैं उनको आपको कॉन्टैक्ट करना है, आपको उनके लिए काम करना है टू मैनेजिंग एवरीथिंग। या फिर आप ऐसे फ्रीलांसर जो आपके जैसा ही काम कर रहे हैं पर उनको अच्छा खासा काम मिल रहा है, आप उनके साथ में भी काम कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, आपको जो ब्रांड्स मिलेंगे, जो ब्रांड डील के बारे में पता लगेगा, स्पॉन्सरशिप्स के बारे में पता लगेगा, वो होगा through all these agencies and companies. उसके बाद में जो भी आपने इन्फ्लुएंसर्स की लिस्ट बनाई हुई है उनको आप रीच आउट करेंगे फॉर दिस पर्टिकुलर कैंपेन, और जो भी कन्वर्जन होगा आप दोनों को वहां पे कनेक्ट करेंगे, एजेंसीज को और इनको। यहाँ पे आपका काम सिर्फ और सिर्फ इतना होता है कि you get these guys connected while you are in between. आपको हर एक ईमेल में लूप पे होना पड़ता है ताकि कोई भी चीज आपके नोटिस के बिना नहीं जाए। अब यहाँ पे जो पेमेंट भी होता है वो इन इन्फ्लुएंसर्स को डायरेक्टली एजेंसीज और ब्रांड्स द्वारा दिया जाता है, और यहाँ पे जो आपका पे होता है that is all between you and the agency. तो यहाँ पे अगेन सिमिलर केसेस हो सकते हैं, या तो आपका एक फिक्स अमाउंट हो सकता है या फिर एक फिक्स परसेंटेज हो सकती है। अगर मान लो आपने इन्फ्लुएंसर को पूछा वो कितना चार्ज करेंगे, उन्होंने बोला 50, आपने आगे इस एजेंसी को बहुत ही ट्रांसपेरेंटली बताया कि इन्फ्लुएंसर ने भले ही 50 बोला हो पर the price will be 80, 30,000 will be your cut. अब आगे जो एजेंसी आगे ब्रांड को पिच करेगी वो उसी अमाउंट को कंसिडर करते हुए करेगी, which is when you get paid. या फिर आप ये बोल सकते हैं कि जितना भी इन्फ्लुएंसर ने बोला है उसके ऊपर 15% आपका अमाउंट होगा। Whatever works best for you, you can do that. तीसरी स्ट्रेटजी है दी अल्टीमेट स्ट्रेटजी। अब अगर as an influencer marketer, influencer marketing agency, अगर आप बहुत ही अच्छे तरीके से पैसा कमाना चाहते हैं, चीजों को स्केल करना चाहते हैं, तो this should be the strategy you should be focusing on in a longer run. Of course ये चीज आप स्टार्टिंग से स्टार्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि इस चीज पे पहुंचने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उस लेवल पे पहुंचना पड़ेगा जहां पे आप ट्रस्टवर्दी हो, आपका एक नाम हो। इस स्ट्रैटेजी में क्या होता है कि in place of you finding brand, influencer, दोनों को कनेक्ट करो, बीच में पैसा कमाओ, you actually start exclusively managing a list of influencers. उससे क्या होता है कि उन इन्फ्लुएंसर्स को जो भी ईमेल्स आएंगे या फिर जो भी आपके पास में ब्रांड्स आएंगे, आप इन्हीं लोगों के साथ में उनको डायरेक्टली पिच करने वाले हैं। यानी कि अगर मान लो ये 10 ऐसे इन्फ्लुएंसर्स हैं जिनको आप एक्सक्लूसिवली मैनेज कर रहे हो, इनके ईमेल का एक्सेस, इनके सोशल मीडिया का एक्सेस आपके पास में होता है, जो भी इनको डायरेक्टली ब्रांड रीच आउट करते हैं वो आप मैनेज करते हैं, जो आपके थ्रू ब्रांड्स आप लेके आते हैं और उनको देते हैं वो आप मैनेज करते हैं। यानी कि हर एक चीज एक्सक्लूसिव होती है इन 10 लोगों के लिए। अब ये चीज करने का मेन फायदा ये होता है कि मैक्सिमम केसेस में brands reach out to them क्योंकि वो काफी ज्यादा पॉपुलर है, क्योंकि अगर वो पॉपुलर नहीं है तो ऑफकोर्स आप एक्सक्लूसिवली मैनेज करना भी नहीं चाहेंगे। तो उस वजह से 90% काम तो आपको वैसे ही मिल जाता है जब ब्रांड्स उनको रीच आउट करते हैं, 10% शायद आप ऐड कर देते हैं वहां पे। ऑफकोर्स इसके अलावा भी काफी वैल्यू एडिशन होना जरूरी है, उनके लिए आपको एक बेनिफिशियल सोर्स होना जरूरी है, उनके लिए भी फायदा होना जरूरी है। अब ये तो हो गया एक सिनेरियो। अब दूसरा अच्छा सिनेरियो आप ये समझिए कि अब मान लो कि उन 10 में से एक इन्फ्लुएंसर को किसी एक ब्रांड ने रीच आउट किया फॉर अ पर्टिकुलर कैंपेन जो एक्चुअली में फ्रीज हो गया। अब आप क्या करेंगे, उस पर्टिकुलर ब्रांड को आप कॉन्टैक्ट करके बोल सकते हैं कि आप 9 और लोगों को मैनेज करते हैं which might be relevant to whatever the brand is into. अगर वो उस कैंपेन के लिए उन 9 लोगों में से कुछ और लोगों को भी हायर करते हैं तो again you will actually make your commission, your earnings even more. साथ ही में आपने कहीं ना कहीं उन इन्फ्लुएंसर्स को और एक्स्ट्रा काम दिलाया जो उनके लिए बेनिफिशियल होगा। तो इस तरीके से क्या होता है ना, यहाँ पे एक इंसान के लिए जब अच्छा होता है तो 10 लोगों के लिए अच्छा होने लग जाता है, इनफैक्ट 11 इंक्लूडिंग यू। अब ये तो हो गया एक तरीका ऑफ लुकिंग एट थिंग्स। अब अगर मान लो कि आप एक ऐसी कंपनी रन करते हैं जहां पे आप चीजों को और मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, तो 10 एक्सक्लूसिव इन्फ्लुएंसर्स के अलावा भी आपके पास में 50-100 ऐसे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं जिन्हें आप कांटेक्ट करते हैं whenever there is a campaign. अब मान लो कोई ऐसा ब्रांड है जिसने इन 10 में से एक इन्फ्लुएंसर को कांटेक्ट किया है, आपने कैंपेन साइन कर ली, बाकी 9 लोगों को ब्रांड ने हाँ नहीं करा, पर brand is also looking for more options. तो आप क्या करेंगे, इन 100 इन्फ्लुएंसर्स की जो लिस्ट है जो आपके पास में है, या तो आप वो नाम शेयर करेंगे या फिर आप इन लोगों को कांटेक्ट करेंगे to check if in case they are interested in that particular campaign, और आप वहां से भी अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। अगेन अल्टीमेट स्ट्रैटेजी पर पहुंचने के लिए बहुत ही ज्यादा मेहनत और डेडिकेशन लगने वाली है, बहुत टाइम लगने वाला है। This is not going to happen within few weeks और मंथ्स, पर ये डेफिनेटली होने वाला है। एंड दैट इज हाउ आप as a beginner influencer marketing से पैसा कमाना स्टार्ट कर सकते हैं एज अ साइड हसल। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन है, Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। You can also book a video call with me if in case you need help. अगर आप फर्दर इंफॉर्मेशन चाहते हैं या फिर कुछ एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन चाहते हैं जिसका एक्सक्लूसिव एक्सेस आपके पास में हो, तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल्सो अगर आप एक पर्सनल मेंटोरशिप चाहते हैं या फिर फ्रीलांसिंग में ऑनलाइन पैसा कैसे कमाना है, स्किल डेवलपमेंट कैसे करना है, कुछ भी सवाल हो, आप मेरे साथ में Video Call भी बुक कर सकते हैं। Telegram Channel का और कॉल बुक करने के दोनों ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के टॉप में मिल जाएंगे। बाकी जाने के पहले लाइक जरूर कर देना। बाकी मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए take care and keep hustling.